कोटा में कोविट प्रबंदन की समीक्षा के लिए ADG गोविंद गुपता कोटा दौरे पर है उन्होंने कोविट प्रबंद को लेकर कलेक्टर उजवल राठोड आईजी रवीव दत्त गौड SP केसर सिंग शेखावत के साथ बैठा की ADG गोविंद गुपता से बात की हमारे भीरोचीफ प्रणेविचे ने कोटा में कोविट प्रबंदन की देखरे के लिए उसकी जानकारी के लिए ADG गोविंद गुपता कोटा आए है कल रात इन्होंने लगातार पूरे शेहर में सगन चर्चाई की और लगातार बेट के ले रहे हैं हमारे साथ गोविंद जी गुपता है सर किस तरीके से प्रबंदन किया जा रहा है शेहर में आपने क्या फीडबेक लिया और क्या इसके आउट्पिट है कोरणा के प्रबंदन में एनफोर्समेंट का एक रोल होता है जो भी नियम काईदे कानून है आपका कोविड एप्रोपिट भीएवियर है इस सब की पालना मास्क पहनना प्रपर डिस्टेंज मेंटेंग करना कंटिनमेंट जोन को मेंटेंग करना जीरो मोविलिटी एंशू करना है यह सारे काम एनफोर्समेंट के होते हैं तो इनके एनफोर्समेंट की समिक्षा के लिए इनमें कोई कटना ही तो नहीं है इसकी बात करने के लिए और हमारा बेसिकली प्रशासन को सहयोग प्रपर है कि नहीं चिकिस्सा विवाग को सहयोग प्रपर है कि नहीं इन सब सायोग अच्छा है हम एंफोर्समेंट पुलिस अच्छा कर रही है सभी अपनी जूटों के पृति जाग रूख है कल आपने देखा होगा कि कर्फ्यू का पालन अच्छा कराया था कल बहुत एफेक्टिव कर्फ्यू का पालन हुआ और जो मेडिकल खेत रखे अधिकारी घंथे उन्होंने भी अवगत कराया कि इनके जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है मेडिकल का इससे लड़ाई करने के लिए वो तैयार हालत में है किसी भी इस्तिती से निमटने के लिए यह तैयार बताते है पहली लहर और दूसी लहर में कोटा में लगातार बहुत गंबी इससी उत्पन हुई थी वो इससी नहीं हो इसके लिए प्रिशासन क्या उपाय कर रहा है या किस तरी की तैयारियां की जा रही है उसका तरीका तो यह होता है कि आप अपने संसाधन बढ़ाएं तो जैसा आज बताया गया है पिछली लहरों की तुलना में अभी हमारे पास हर तरह के संसाधन पिछली बर्श की तुलना में बहुत ज़्याद है चाहे वो oxygen की availability हो, चाहे oxygen यूप पलंगों की संक्षा की हो, चाहे ICU की पलंगों की संक्षा हो, या dedicated hospitals की capability की बात हो, दवाईयों की stock की बात हो, इस सब चीजों में basically पिछले वार से हम ज़्यादा तैयार हैं, हमारा system ज़्यादा तैयार है, सरकार ज़्यादा तैयार है अच्छा, आप पुलिस से हैं, तो मैं एक सवाल पूछना चाहरा हूँ आप से, कि पुलिस लगाता duty करती है, पहली लहर, दूसी लहर में पुलिस वाले बहुत प्रभावित हुए, काफी लोग यहाँ पे मतलब injured भी हुए, expired भी हुए, तो पुलिस के welfare के लिए भी कोई बजना ही है कि अपन जो भी frontline worker है, नेकेबल पुलिस और चिकिसार अन्य लोग, जो हम frontline worker कहलाते हैं, आपको पता होना चाहिए, कि सबसे पहले third dose हमें ही allow की गई तो बहुत बड़ा welfare है, चुकि हम ही लड़ते हैं, तो इसलिए third dose सरकार ने सबसे पहले हमें लगवाई है, द पताती है, तो उसमें भी जो भी सरकार की योजना है, welfare fund है, उन से उनको कराते हैं, भगवाई ना करें, मृत्यू की अवस्ता में भी आपको हम बता दें, पिछले साल जो मृत्यू हुई हैं, उनमें से करीब, अधिकांश को हम 70 लाक के करीब जो सरकार की योजना है, उसमे कोई विशे इसकोई बार, तो ये थे ADJ गोविंद गुपता, जो लगातार कोटा में कोरोना की समिक्षा बेटके ले रहे हैं, जिला कोटर उजवल राठोर, आईजी रविदत गोड, शेहर एसपी, कैसरतिंग, शेखावत लगातार इनके साथ हैं, और लगातार ये कारव हों, एवन टी वी के लिए कोटा से प्रक्रक्न के समिक्षा बेटके कहाँ, परादार में के साथ हैं, आईजी अजी 낮गार।